हेलो दोस्तों, नमस्कार, welcome to my channel. यह है हमारी TVs Raider, जिसकी सेकंड सर्विस हम करने वाले हैं। फर्स्ट सर्विस हमने की थी इसकी छह सौ किलोमीटर पे। ये देख सकते हैं, मीटर को करते हैं ऑन। ये अभी चल चुकी है पाँच हज़ार तीन सौ नब्बे किलोमीटर टोटल। तो अड़तालीस सौ किलोमीटर हो चुकी है हमारी गाड़ी, जो कि ठीक है। कंपनी ने क्लेम किया है इसमें छः हज़ार किलोमीटर का, लेकिन हम इसकी सर्विस पहले ही करने वाले हैं। और कौन सा ऑयल हमने यूज किया था वो दिखाएंगे आपको, किस कंडीशन में निकलता है, सारी जानकारी देंगे, तो वीडियो में बने रहना। चलिए तो स्टार्टिंग करते हैं इसकी पैनल निकालने से। पैनल निकालते हैं तो आपको दिखाते हैं ऑयल की कंडीशन। इस प्रकार से हमें ऑयल निकालने के लिए साफ बर्तन ले लेना है, या कोई जार हो तो जार ले लें। और इसमें साफ बर्तन में निकाल के देखेंगे इंजन में कितनी गंदगी हुई है अड़तालीस सौ किलोमीटर पे। तो क्या कंपनी सही बोलती है छः हज़ार किलोमीटर कोई गाड़ी चल सकती है कि नहीं, इसका पूरा दिखाने वाले हैं आपको। चलिए तो ऑयल को निकालते हैं। ये है ऑयल की कंडीशन अड़तालीस सौ किलोमीटर चलने के बाद। चिकनाई भी है ऑयल में, इतना खास ख़राब हुआ नहीं है। ऑयल लगभग पूरा ही निकला है। चलिए इसकी चैन क्लीन करते हैं और फिल्टर निकालते हैं बाहर, दिखाते हैं ऑयल कौन सा डालते हैं वो आपको आगे बताएंगे हम, वीडियो में बने रहना। फिल्टर की क्वालिटी अच्छी है, बढ़िया निकला है फिल्टर, क्योंकि ये फॉर्म दिया है फिल्टर के ऊपर जिससे सुरक्षित रहता है, मट्टी डायरेक्ट फिल्टर में नहीं जाती। ये बढ़िया काम किया है टीवीएस ने। तो चलिए फिल्टर को निकालते हैं, एकदम क्लीन है फिल्टर। इस पर एयर मार के फिट करेंगे फिर से।
क्लीनिंग करना है बढ़िया से पेट्रोल की सहायता से। डायमंड की चेन किट दी रखी है इसमें, अच्छी है जो। ये नट चेक करेंगे, बढ़िया से टाइट करेंगे इनको और क्लीनिंग करके बढ़िया से फिट करेंगे फिर से। फिल्टर को क्लीन करने का सही तरीका क्या है, जिस साइड से एयर को सक करती है गाड़ी, जैसे कि इसमें इस साइड से कर रही है, जाली लगी हुई है, उस साइड से एयर मारनी है हमें, इस साइड पे एयर नहीं मारनी, इस साइड पे एयर मारेंगे ब्लोअर की सहायता से। चलिए एयर मारते हैं। तो दोस्तों बढ़िया से क्लीनिंग हो चुकी है हमारी, ये देख सकते हैं चेन क्लीन हो गई, फिल्टर क्लीन हो गया। तो अब बारी है हमें इसे फिट करने की। तो सबसे पहले हम ऑयल नट लगाएंगे। ये है फिल्टर जो कि बढ़िया से क्लीन करके ले लिया हमने। पहले फिल्टर लगाना है, फिल्टर फिट कर दिया। अभी इस पे ओरिंग पे ऑयल लगाएंगे, पुराना ही वाला ऑयल लगा लेंगे इस प्रकार से, जिससे कि ये कटे नहीं। अब हम ऑयल नट फिट करेंगे दोस्तों। तो दोस्तों अभी हम आ चुके हैं सर्विस की सबसे मेन चीज़ इंजन ऑयल, क्योंकि गाड़ी की सर्विस के लिए सबसे मेन चीज़ है कैस्ट्रॉल पावर वन अल्टीमेट दस डब्ल्यू चालीस, जो कि टी वी एस रेकमेंड करती है दस डब्ल्यू चालीस, वही ऑयल डाल रहे हैं, बढ़िया ऑयल है। यही ऑयल हमने पहले यूज किया था इसमें, ये देख सकते हैं कंडीशन। चलिए ऑयल फिल करते हैं। ये जा रहा है हमारा Castrol power one engine oil. नहीं, ये पुराना वाला ऑयल हम इसमें डाल के देखेंगे कितना कम हुआ क्या नहीं, जिससे हमें एक अंदाज़ा लग जाएगा गाड़ी ने ऑयल कम तो नहीं किया है।
ये देख सकते हैं स्लज कुछ खास नहीं दिख रही है इस बार। अगली बार इसको इंजन फ्लश कर देंगे तो उसमें पता चल जाएगा। ये देख सकते हैं इंजन ऑयल बिल्कुल भी कम नहीं हुआ है। ये देखिए पूरा इंजन ऑयल है हमारा। गाड़ी हो चुकी है रेडी। देखिए आवाज़।